Hi guys, I am Nishant Chahar, I am an incoming SDE at Microsoft. यार आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं codeforces के बारे में, ठीक है। तुमने जब codechef वाली वीडियो देखी थी, तुम सबने यही कमेंट किया था आधे से ज़्यादा लोगों ने कि यार कि भैया codeforces के लिए भी एक सिमिलर टाइप की वीडियो बना दो। तो कंटेंट तो प्रिपेयर कर ही रखा था, तो आज वीडियो रिकॉर्ड कर देते हैं, तुम्हारे पास आ जाएगी बहुत ही जल्द, ठीक है। तो जब तुम्हें देख रहे होगे तो हमारा चल रहा होगा Day 20 एंड भाई 20 दिन कंप्लीट हो चुके हैं, बिल्कुल फुल मौज चल रही है। और इस वीडियो पे यार लाइक टारगेट रखते हैं 1000 लाइक्स का, ठीक है। एंड बिना किसी देरी करे वीडियो को कर देते हैं स्टार्ट, ठीक है। तो यार मैंने अपने एक दोस्त से जिससे हेल्प ली थी, वो अभी गूगल जा रहा है एंड उसने काफ़ी और कंपनीज भी निकाल ली थी। तो उसने क्या करा था यार, एक प्रॉपर डॉक ही बना दिया था। अब मैं उस डॉक का ना लिंक तुम्हें डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तुम्हें बाद में पढ़ लेना। एक बार मैं सारी चीज़ें समझा देता हूँ, बाद में उसको खोल के पढ़ लेना जो जो चीज़ें उसने लिखी हैं। कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स होंगे जो मैं वीडियो में ना डिस्कस करूँगा, वो उसमें तुम जाके पढ़ सकते हो, सारे लिंक्स वगैरह उसमें तुम्हें मिल जाएंगे। सो तुम वो डेफिनेटली जाके चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन सबके दिमाग में आता है कि which online जजेस should I use, ठीक है। तो इसमें उसने ये बोला था कि यार तुम codeforces at coder practice के लिए यूज़ कर सकते हो, codeforces at coder and topcoder तुम्हारे कॉन्टेस्ट के लिए यूज़ कर सकते हो, ठीक है। और codechef के यार तुम्हारे जो शॉर्ट कॉन्टेस्ट होते हैं वो भी अच्छे होते हैं, ठीक है। वो कहता है पर्सनली उसको लॉन्ग कॉन्टेस्ट पसंद नहीं है उतने, but when you are starting, जैसे मैंने codechef वाली वीडियो में बताया था, तुम्हें लॉन्ग कॉन्टेस्ट देने चाहिए, उससे तुम चीज़ें सीख सकते हो, तुम्हें टाइम मिलता है चीज़ें सीखने का, ठीक है। ये हमारा फर्स्ट पॉइंट हो गया। सेकंड पॉइंट है यार, which problems to solve on Codeforces. अब codeforces में तुम्हें क्या करना है यार, जितनी तुम्हारी रेटिंग होंगी ना उससे 200 to 400 ऊपर वाली रेटिंग के क्वेश्चंस तुम्हें सॉल्व करने हैं, ठीक है। तो देखो यार, अगर तुम्हारे 1850 रेटिंग है तो तुम्हें क्या करना है, प्रॉब्लम सेट वाले पेज पे जाना है, फिल्टर लगा देना है, ठीक है, और सिलेक्ट कर देना है रेटिंग रेंज 2000 to 2200 and वो जो जितने भी प्रॉब्लम्स आएंगी तुम्हें वो सारी प्रॉब्लम्स को करना है सॉल्व, ठीक है। तो उसने एक चीज़ और लिखी हुई है कि यार अगर तुम 2000 से 2200 के बीच में अगर प्रॉब्लम्स कर रहे हो उस वाली रेटिंग में, अगर तुमसे वो प्रॉब्लम्स नहीं हो रही है, तुम क्या कर सकते हो यार, 100 शिफ्ट कर सकते हो, जैसे 1900 टू तुम 2100 वाली रेंज में तुम कर सकते हो। एंड ये जो 200 वाली विंडो होती है काफ़ी सही होती है, तो इसी में प्रैक्टिस करना। और अगर तुम्हें ईजी लग रहा है 2000 से 2200 वाले, तो तुम 100 का शिफ्ट कर सकते हो, 2100 से 2300 के बीच में प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो यार थर्ड चीज़ जो उसने बोली थी कि यार एक सबके मन में डाउट होता है कि should you use tags while you are practicing problems, की जो टैग्स होते हैं जैसे अगर क्वेश्चन डीपी का है या क्वेश्चन एरेज का है, ठीक है, या क्वेश्चन तुम्हारा बाइनरी सर्च का है, तो क्या तुम्हें वो टैग्स लगा के प्रैक्टिस करनी चाहिए? तो उसने साफ साफ बड़े बड़े अक्षरों में लिखा है कि नो, ठीक है। कभी भी जब तुम प्रैक्टिस कर रहे हो किसी भी ऑनलाइन जज पे, कभी भी टैग्स लगा के मत करो, because उससे तुम्हें एक हेल्प मिल जाती है, तुम्हें एक हिंट मिल जाती है कि यार इसमें ये चीज़ या फिर ये डेटा स्ट्रक्चर या फिर ये एल्गोरिथम यूज़ होने वाली है, एंड उससे तुम्हारा एक स्टेप कम हो जाता है यार सोचने वाला, ठीक है। तो जब तुमने डीएसआर को अच्छा खासा कर लिया है, उसके बाद टैग्स लगाना बंद कर दो, चाहे तुम learncode प्रैक्टिस करो, चाहे codechef प्रैक्टिस कर रहे हो, चाहे codeforces कर रहे हो, आर्ट कोडर कर रहे हो, जीएफजी कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, टैग्स लगा के प्रैक्टिस मत करो। Because जब तुम इंटरव्यू दे रहे हो तो तुम्हें इंटरव्यूअर ये नहीं बताएगा कि यार ये क्वेश्चन ग्राफ का है या फिर ये क्वेश्चन डीपी का है, वो तुम्हें खुद सोचना होगा। तो समझ रहे हो।
समझ रहे हो?
समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?
ठीक है, तो फोर्थ चीज़ उसने लिखी है कि यार अगर तुमने कोई नया नया टॉपिक पढ़ा है एंड तुम चाहते हो कि उसको अच्छा मास्टर करना, तो क्या तुम्हें फिर टैग्स लगा के क्वेश्चंस करने चाहिए? तो इसमें भी उसने लिखा है यार not advisable, अगर तुम कर रहे हो competitive programming ढंग से सीख रहे हो तो ये चीज़ मत करना। तुम क्या कर सकते हो यार, ब्लॉग्स वगैरह ढूंढ सकते हो, उस टॉपिक से रिलेटेड कुछ ब्लॉग्स वगैरह मिल जाएंगे तुम्हें ऑनलाइन, तुम वो ब्लॉग्स पढ़ सकते हो, जो बेसिक क्वेश्चंस हैं जितने भी तुम्हारे हैं तुम वो कर सकते हो। जो स्टैंडर्ड क्वेश्चंस होते हैं ना यार हर डेटा स्ट्रक्चर के, वो करने के बाद फिर तुम codeforces पे या codechef पे कूद सकते हो या फिर लीट कोड पे कूद सकते हो। लीट कोड तो तुम DSL को प्रैक्टिस करने के लिए यूज़ करोगे, बट कॉम्पिटिटिव के लिए तुम codeforces पे तब कूदना जब तुम्हारा वो टॉपिक के तुमने बेसिक स्टैंडर्ड क्वेश्चंस कर लिए हो, ताकि तुम्हें वो एल्गोरिथम डिड्यूस करना आ जाए कि ये यार ये प्रॉब्लम है, इसको मैं इस प्रॉब्लम में डिड्यूस कर सकता हूँ। ठीक है, तो यार फिफ्थ क्वेश्चन ये है कि when should you read the editorial. यार एडिटोरियल तुम्हें जब भी पढ़ना चाहिए अगर तुम 20-25 मिनट तक बिल्कुल क्लूलेस हो कि तुम्हें समझ नहीं आ रहा है इसमें कौन सी एल्गोरिथम यूज़ होगी या कौन सा डेटा स्ट्रक्चर यूज़ होगा, इसमें करना ही क्या है, तो तुम जाके सीधा एडिटोरियल पढ़ सकते हो। वो यही करता था। अब कुछ लोगों के लिए टाइम कम हो सकता है या फिर कुछ लोगों के लिए ज़्यादा हो सकता है अगर तुम अभी स्टार्ट कर रहे हो, ठीक है, उसको तो मतलब काफ़ी टाइम हो गया, 3-4 साल से वो कर रहा है। अगर तुम अभी स्टार्ट कर रहे हो तो I would suggest यार 1 घंटे तक सोचो आराम से, ठीक है, जितना दिमाग लगा सकते हो लगा लो, उसके बाद जाके एडिटोरियल देखना सही रहेगा। एंड उसके बाद अगर तुमने सॉल्यूशन कर लिया, सब कुछ करने के बाद फिर भी you should read the editorial, because हो सकता है कि उसमें ऑर्डर ऑफ 1 का कोई अप्रोच है या फिर ऑर्डर ऑफ एन की कोई अप्रोच, मतलब समझ रहे हो, जितना तुम जिस टाइम कॉम्प्लेक्सिटी में तुमने सॉल्व किया है उससे बेटर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी में हो सकता है कि वहाँ पे सॉल्यूशन मिला हुआ हो, या फिर कम स्पेस यूज़ कर रहे हो, या फिर कुछ अलग ही लॉजिक लगाया हो जो तुम सोच नहीं सकते थे। So that will help you like increase your abilities या फिर increase your problem solving skills. अब सिक्स्थ क्वेश्चन है कि यार which contest should you give. ये सबके दिमाग में डाउट होता है यार कॉन्टेस्ट कौन से देने चाहिए। अब कॉन्टेस्ट के लिए उसने 2-3 चीज़ें बताई हैं। यार अगर तुम एक बिगिनर हो तो सारे कॉन्टेस्ट दो, ठीक है, तुम codeforces में भी दो, codechef पे भी दो, डिवीजन 3 भी दो, डिवीजन 2 भी दो, जितने दे सकते हो दो, जितने प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो करो। अब अगर तुम्हारी रेटिंग 1700 1800 तक पहुंच चुकी है codeforces पे, तुम डिवीजन 3 को स्किप कर सकते हो, क्योंकि यार वो तुम्हारे लिए एक तो रेटेड नहीं होंगे जैसा उसने लिखा है, एंड स्किप कर सकते हो क्योंकि वो ईजी प्रॉब्लम्स होंगी, तुम सॉल्व कर लोगे। उसके बाद क्या कर सकते हो यार, तुम लॉन्ग कॉन्टेस्ट को स्किप कर सकते हो अगर तुम्हारी ठीक ठाक कॉम्पिटेटिव तुम्हें आ गई है, क्योंकि वो beginners के लिए ही होते हैं। एंड यार फाइनली उसके बाद तुम और शॉर्ट कॉन्टेस्ट codechef पे भी दे सकते हो, तुम एट कोडर पे भी दे सकते हो एंड codeforces पे भी दे सकते हो। तो अब एक बहुत बड़ा मतलब क्वेश्चन होता है कि यार मैं तो कर रहा हूँ, कॉन्टेस्ट दे रहा हूँ, बट मेरी रेटिंग इंप्रूव नहीं हो रही। अब रेटिंग इंप्रूव नहीं हो रही ना, उसका उसने बहुत अच्छा सा तरीका बताया। उसने 3 चीज़ें बोली हैं। सबसे पहले क्या करना है तुम्हें, प्रैक्टिस करो, फर्स्ट टू 5 पॉइंट जो तुम्हें ऊपर गिवन थे ना, जो डिस्कस कर रहे थे हमने, उनके बेसिस पे तुम करो, ठीक है। अगर वो नहीं होता है तो पार्टिसिपेट करो कॉन्टेस्ट में। एंड अगर कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने के बाद तुम्हें क्या करना है, अपसॉल्विंग करनी है। अब जिसको नहीं पता यार अपसॉल्विंग क्या होती है, अपसॉल्विंग होती है तुमने कॉन्टेस्ट दे दिया, कॉन्टेस्ट देने के बाद तुमने उसके प्रॉब्लम्स फिर से ट्राई करे, फिर से अटेम्प्ट करे, that is called upsolving, ठीक है। उसके बाद यार एक if you are a beginner, तुम्हें समझ नहीं आ रहा कैसे स्टार्ट करना है, तो एक PDF का लिंक तुम्हें मिल जाएगा उस डॉक में, उस पर जाकर तुम पढ़ सकते हो। और तुम्हें क्या करना है, लॉन्ग कॉन्टेस्ट देने हैं, डिवीजन 3 वाले कॉन्टेस्ट देने हैं, एंड DS algo languages थोड़ी बहुत सीखनी है, उसके बाद तुम ये सब कर सकते हो। तो placement preparation guide जाके देख सकते हो, उसमें तुम्हें रिसोर्सेज मिल जाएंगे which you can use to learn all these things, ठीक है। उसका लिंक भी तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब एक और क्वेश्चन होता है कि यार वर्चुअल कॉन्टेस्ट देने चाहिए या नहीं देने चाहिए। उसके अकॉर्डिंग नहीं देने चाहिए, मतलब क्योंकि तुम्हें ना रेटिंग का गेन होता है ना तुम्हारे ऊपर टाइम का प्रेशर होता है। बट मेरे अकॉर्डिंग तुम दे सकते हो यार वर्चुअल कॉन्टेस्ट। जैसे अगर तुम प्रिपेयर कर रहे हो अपने ऑनलाइन टेस्ट वगैरह के लिए तो तुम हर 2-3 दिन में एक वर्चुअल कॉन्टेस्ट दे दो, और कॉन्टेस्ट नॉर्मल वाले तो दो ही दो, बट वर्चुअल इसलिए दे दो क्योंकि हो सकता है कि वो कॉन्टेस्ट पहले हो चुके हों, इतने फ्रीक्वेंटली कॉन्टेस्ट ना हो रहे हों कि तुम हर 2-3 दिन में प्रैक्टिस कर पा रहे हो, तो वर्चुअल कॉन्टेस्ट डेफिनेटली दे सकते हो। एंड दो ऐसे ही जैसे तुम एक नॉर्मल कॉन्टेस्ट दे रहे हो, don't think of them like a virtual contest कि यार इससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, सेम प्रेशर लो, सब कुछ सेम करो एंड फिर दे दो। एक क्वेश्चन होता है यार, in what order should I learn to get good at competitive programming. भाई ने एक मस्सा मतलब PDF दे रखी है, वो जाके तुम खोल सकते हो, ठीक है यार। इस वाले डॉक का लिंक तुम्हें मिल जाएगा, क्योंकि मैं इतने सारे PDF वगैरह डालूंगा तो कोई पॉइंट होगा नहीं, तो ये तुम सब जाके डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हो। अब एक नॉर्मल वे क्या होता है यार, तुम इंप्लीमेंटेशन सीखो, STL data structure वगैरह सीखो, फिर तुम ग्रीडी बाइनरी सर्च DP सीखो, then segment tree सीखो, sparse table, DSUs, graphs, advance topics like DP on trees, bitmask DP, 2 SAT, flow, string algorithms etcetera. ये सारी चीज़ें ऐसे फ्लो में सीख सकते हो। मतलब इससे पहले उसने ये अज्यूम कर लिया है कि you know a language, you know the basic data structures, उसके बाद तुम्हें ये सारी चीज़ें करनी है, ओके। उसके बाद यार what are some good resources to study algorithms. एक तुम्हारा cpalgorithms.com करके वेबसाइट है, ठीक है, सम codeforces, कुछ codeforces blogs वगैरह हैं और कुछ हैकर अर्थ के ब्लॉग्स हैं जिससे तुम पढ़ सकते हो। और क्या कर सकते हो यार, use Google search for whichever topic you want. अगर तुम्हें DP on trees पढ़ना है तो DP on trees Codeforces करके सर्च करोगे, जो तुम्हारे पहले रिजल्ट आएगा तुम उसको जाके पढ़ सकते हो, मज़ा आ जाएगा तुम्हें, ठीक है। तो भाई ने तो ये बोला है कि उसने यूट्यूब चैनल्स वगैरह कम चेक करे हैं, तो तुम कर सकते हो चेक, ठीक है। डेफिनेटली डीमोरलाइजर एक काफ़ी सही चैनल है मेरे हिसाब से, वो कोड कॉम्पिटेटिव वगैरह काफ़ी अच्छे से पढ़ाता है, उसको जाके तुम चेकआउट कर सकते हो अगर अभी तक तुम नहीं जानते उसको तो, ठीक है। एंड ऐसा कोई स्पॉन्सर्ड नहीं है भाई ये, वो मतलब मेरे को लगता है काफ़ी बढ़िया है, इसलिए मैं उसको मेंशन कर रहा हूँ यहाँ पे। तो you can definitely check out his channel, काफ़ी सही है यार, काफ़ी मस्त बंदा है वो। और इसके बाद यार तुम्हारे ना 2-3 प्लस तुम्हारे पॉइंट्स वगैरह हैं इस वीडियो में, इस डॉक में तुम्हें मिल जाएंगे कि how to get a good rank at Kickstart and how to prepare for icpc। इन दोनों क्वेश्चंस के आंसर तुम्हें डॉक में मिल जाएंगे, तो तुम डॉक में जाके पढ़ सकते हो, क्योंकि अगर मैं इसमें डालूंगा तो कुछ लोगों को शायद ना देखना हो ये चीज़, तो जिन लोगों को देखनी है वो डॉक में जाके पढ़ सकते हैं। भाई ने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर रखी हैं सारी चीज़ें, ठीक है। तो यार इतना ही था आज वाले वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आई, जो वीडियो पसंद आई ही होगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना यार, ठीक है। 1000 लाइक्स का एम है अपना इस वाले वीडियो में, तो जाके जल्दी से लाइक वाला बटन दबा दो। सब्सक्राइब नहीं कर रखा अब तक तो सब्सक्राइब कर दो चैनल को। 30 डेज चैलेंज चल रहा है अपना, Day 20 है ये, तो कमेंट करके बताओ यार day 20 progress, only 10 days more to go and भाई 30 डेज कंप्लीट कर लेंगे बिल्कुल फुल मौज। इसके बाद कुछ करते हैं मस्त प्लान, ठीक है। तो यार इतना ही था, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ जिसको competitive programming सीखनी है बट समझ नहीं आ रहा कैसे सीखनी है, क्या करना है कैसे नहीं करना, सब कुछ चीज़ें इसमें बता दी हैं।
एंड अगर तुम्हें वो नहीं शेयर करना तुम डॉक का लिंक तो डेफिनेटली शेयर कर ही सकते हो दोस्तों के साथ। तो this was it for the video यार, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।